छोटा अमिताव, आपकी सिक्रीन पर जो आपको ये फोटो नजर आ रहा है, आपने इस बच्चे को बहुत सारी फिल्मों में देखा हुगा, इस बच्चे ने ज़्यादा तर छोटा अमिताव के रॉल निभाई हैं, यानि कि अमिताव बच्चन के बच्पन के रॉल ज़्या और क्यों इन्होंने फिल्मों को छोड़ने का डिसीजन लिया था तो पूरी जानकारी यहां पर जानने वाले हैं वीडियो को अंतर तक जरूर देखिएगा नमस्कार में हूं सुदेश कुमार और फिल्मी कहानिय चैनल में आपका स्वागत है यह जो छोटा बच्चा है इसक सूपर इट रही थी और मयूर की किसमत इस फिल्म से चमक गई थी पहली फिल्म थी और इसी फिल्म से मास्टर मयूर की किसमत चमक उठी थी दोस्तों सत्तर के दसक में मास्टर मयूर हिंदी सिनामा पर राज किया करते थे सभी लोगों के चाहिते बाल कलाकार थे और बहुत नाता नहीं था, उसे तो बस किसमत बॉली बुड में ले आई थी, बॉली बुड में किस तरह से आई थे, कैसे उनकी किसमत बॉली बुड में उनको घसीत ले कर आई थी, अब यहाँ पर इसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे, जो मास्टर मयूर थे, असल में उनकी मा सने लता वर्मा जी जो की पेशे से पत्रकार थी और वह बॉलिवुड में जाकर एक्टरों के इंटर्वु लिया करती थी उनकी दिली ख्वाइस यह थी कि उनका बेटा फिल्मों में एक्टिंग करे मनी मन उनकी यह ख्वाइस थी कि बेटा हीरो बने मा का सपना धीरे धीरे अदम रखने का हुआ यह कि सने लता एक बार प्रकास महरा का इंटर्व्यू लेने पहुंच जाती हैं जैसा कि आपको मैंने बताया कि जो इनकी माती सने लता जी वह फिल्मों में एक्टरों के इंटर्व्यू लिया करती थी पत्रकार थी तो सने लता इनकी मा एक बार जो प्रकास महरा हैं उनके पास इंटर्व्यू के लिए पहुंच जाती हैं प्रकास महरा ने बताया कि वो अमिताब बच्चन के ऊपर एक फिल्म प्लान कर रहे हैं यानि कि एक फिल्म बनाने का यहां पे जुगार उन्होंने लगाया है उनको अमिताब बच्चन के बच्पन के रॉल के लिए एक 13-14 साल का एक लड़का चाहिए जो की देखने में दुबला पतला हो और अमिताब बच्चन के जैसा वह दिखता हो यह बाद दोस्तों सुनते ही सिनेल अताजी ने जट से अपने बेटे मयूर का जिक्र उनके सामने छेड़ दिया जो दुबला पतला था और अमिताब के जैसा ही दिखता था देखने में भी सकल भी उसकी अमिताब के जैसी ही मिलती थी प्रकास महरा ने उनसे फोटो भेजने के लिए कहा और सिनेल अताने जब प्रकास महरा के पास अपने बेटे के फोटो भेजे तो प्रकास महरा पहली ही नजर में देखते ही अब उस बच्चे को अपनी फिल्म में लेने का डिसीजन यहां पर ले लेते हैं क्योंकि वे बच्चा हुबहू अमिताब बच्चन के बच्चपन के रॉल के लिए तयार था अब जो प्रकास महरावे तयार हो जाते हैं इस बच्चे को अपनी फिल्म में अमिताब बच्चन के बच्चपन का रॉल देने के लिए और यहाँ पर मास्टर मयूर ने पहली बार में फिल्म मुकदर का सिकंदर से ही हिंदी सिनेमा में कदम रख दिया था ज़ंडे गार दिये दोस्तों आपको याद भी होगा जो उस दौर के लोग हैं मुकदर का सिकंदर फिल्म जुबली मना कर उत्री थी बहुती सूपर हिट रही थी गोल्डन जुबली मना कर सिनेमा घरों से उत्री फिल्म ने मयूर को भी रातो रात सिटार बना दिया था और लोगों के दिल में उनकी एक चबी बन गई थी इसके बाद तो अमिताब बच्चन के बच्पन के रॉल या तो मास्टर बिट्टू किया करते थे मास्टर बिट्टू के उपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं उनको मिलता था या फिर मास्टर मयूर को मिलता था अमिता बच्चन के बच्पन के रॉल का किरदार मयूर को सिनेमा में यंग अमिता बच्चन के नाम से जाना जाने लगा और दोस्तों अमिता बच्चन के बच्पन का रॉल कर जितनी प्रिसिद्धी मयूर ने कमाई अतनी कोई भी बालकलाकार हासिल नहीं कर पाया था उस दोर के अंदर फिर दोस्तो लावारिस फिल्म में हीरा के किर्दार ने मयूर को खूब लोगों के बीच में चरचा का विशे बनाया और खूब इस फिल्म से इन्हों ने पर सिद्धी हासिर खी दोस्तों फिर तो उनके उपर फिल्मों की बरसात होने लगी थी फिल्मेकर चक्कर कारते नजर आने लगे थे उनके घर के आसपास और उस दौर में मास्टर मयूर की गिंती सबसे महंगे बालकलाकारों में सुमार हो गई थी यानि कि मयूर भी बहुत महेंगे बाल कलाकार बन चुके थे उस दोर में अब उन्होंने कुछ फिल्में की उन फिल्मों के कुछ एक नाम में आपर आपको बताना चाहता हूँ लव इन गोवा, सराबी, कानून अपना अपना से लेकर 15 हिट फिल्मों में उन्होंने अपना हुनर दिखाया था दोस्तो लगातार 15 हिट फिल्मों के अंदर उन्होंने अपनी कलाकारी लोगों के सामने पेस की और इतनी फिल्मे हिट होने के बाद अब तो मयूर एक तरह से कहते हैं सूपरस्टार की गिंती में आ गए थे बालकराकारों में मयूर के काम की खुस्वु महन डारेक्टर बियार चौपडा तक भी पहुंच जाती है उनको मयूर में महाभारत का अभी मन्यू नजर आ जाता है और बियार चौपडा ने मयूर को महाभारत में अभी मन्यू का किरदार दे दिया ये किरदार तो उन्होंने ऐसा निभाया दोस्तों कि लोग आज तक भी उनको भूल नहीं पाए हैं अभी मन्यू के किरदार में इसके बाद वो अचानक गायब हो जाते हैं 2001 के बाद किसी को भी नहीं पता था कि वो क्यूं गायब हुए थे असल में उनके गायब होने के पीछे का फैसला उन्हीं का था यानि कि खुद उनका ही था उन्होंने बिजनिस शुरू किया था वो बिजनिस में अपना हाथ अजमाना चाहते थे फिर उन्होंने एक मसूर सैप नूरी से साधी कर ली और नूरी से साधी करने के बाद उनको दो बच्चे हो जाते हैं और दो बच्चे हो जाते हैं तो उसके बाद वह भारत छोड़कर विदेश चले जाते हैं और वहाँ वो अरब पती व्योपारी बन गई दोस्तों। उन्होंने वहाँ अपनी पत्नी के साथ इंडियाना रेस्टोरेंट सुरू किया जिसके दम पर वो अरबों के समराज्य के मालिक फिलाल बन चुके हैं। इतना ही नहीं वो वहाँ पर वेल्स अलिपिटेड नाम की कमपनी भी चलाया करते हैं दोस्तों। इस कमपनी में क्या होता है। उनकी कमपनी वेल्स में आने वाले सेलानियों को वो जगह दिखाते हैं जिनको उन्होंने फिल्मों में देखा है। फिल्मों को सूट किया जाता है बहुत सारी ऐसी जगह हैं तो वह सेलानी उन फिल्मों को की उस जगह को उस लोकेशन को देखने आते हैं। वेल्स के बड़े व्यापारियों में मयूर का नाम फिलाल सुमार है। वैसे मयूर बॉलीवुड को नहीं भूल पाए हैं दोस्तों वहाँ पर वो एक्टिंग क्लास भी चलाया करते हैं। और लोगों को हिंदी सिनेमा से रूबरू करवाते हैं। तो मयूर अभी भी वहाँ पर अच्छे खासी अर्निंग करते हैं और उनकी जिंदगी एक तरह से बदल चुकी है। साइध हो सकता है फिल्मों में वो इतना नाम नहीं कमा पाते, इतनी धन्दौलत नहीं कमा पाते और बाहर जाकर उन्होंने जो व्यापार बिजनिस चालू किया है उसमें उनको सफलता मिली और आज वो आर्बों खर्मों के मालिक हैं। याद आया होगा आपको जो महाबारत के अंदर अभी मन्यू का रॉल करते हैं वही मास्टर मयूर थे जिनको आपने छोटे रूप में बहुत पुरानी फिल्मों में अमिता बच्चन के बच्पन के किरदार को निभाते हुए बहुत सारी फिल्मों में देखा होगा। तो दोस्तो एक बच्चा जो की फिल्मों में आना चाहता था उनकी मा भी उनको फिल्मों में लाना चाहती थी और एक मौका ऐसा मिला पहली ही फिल्म से ये बच्चा लोगों के दिल में छाप छोड़ने में कामयाब हो जाता है और अपने दौर का बहुती महंगा बालकलाक भी बन जाता है और फिर इन ओन डिसीजन ऐसा लिया कि यह देश छोड़कर बाहर चले जाते हैं और वहां जाकर रेस्टोरेंट वगेरा और कंपनी बनाते हैं और आज यह है अरब पती खरब पती लोगों की गिंती में सुमार हैं तो आपने यहां पर इनकी कौन सी फिल्म द अगला पुरा मलदी फिर से लेकर आऊँगा तब तक आप देखते रहें फिल्मी कानिया चैनल जै हिंद जै भारत